नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा china में हुए lockdown के खिलाफ प्रदर्शनों के बारे में और क्यों chinese communist party और Xi Jinping इन प्रदर्शनों के सामने झुक जाते हैं। तो आपको ये तो पता ही होगा कि पिछले एक हफ्ते में china में बहुत सारे प्रदर्शन हुए हैं Covid रिलेटेड लॉकडाउन के कारण, और बड़े स्तर पर हुए प्रदर्शन के बाद आखिरकार china की सरकार ने अपनी Zero-Covid policy तो रखी है, लेकिन कुछ रिलैक्सेशंस उसमें ऑफर किए हैं। तो ये रिलैक्सेशंस क्या है, प्रोटेस्ट क्यों है, इन सभी पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। एंड ओवरऑल ये china की सरकार के किस रवैये को दिखाता है ये भी हम डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त कर सकते हैं। तो china पिछले तीन सालों से Zero-Covid मेजर्स को फॉलो कर रहा है। इसका क्या मतलब होता है? Zero-Covid का मतलब है कि वो चाहते हैं कि एक भी Covid का केस देश में ना हो, और ये मेजर्स बहुत ही स्ट्रिक्ट हैं जो कि हर देश ने शुरुआती समय में अपनाए थे, लेकिन समय के साथ लगभग दुनिया के सभी देशों ने Zero-Covid को छोड़ दिया है। एवरीबडी हैज एक्सेप्टेड कि कुछ ना कुछ Covid केसेस तो हमेशा आएंगे। तो दुनिया के सभी देश आगे बढ़ गए हैं और अलग तरह से Covid को मैनेज कर रहे हैं, लेकिन china वही तीन साल पुरानी स्ट्रैटेजी को फॉलो कर रहा है कि Covid केसेस आए, पूरे शहर को बंद कर दो, सभी जगह lockdown लगा दो, and they are not moving on from this strategy. तो china ने ये स्ट्रैटेजीज पूरे पूरे शहर पे लागू करी हैं। They have lockdown cities with population of more than one crore. तो रिसेंटली चुंगकिंग नाम का एक शहर है जिसकी एक करोड़ से भी ज्यादा आबादी है, उसको बंद कर दिया गया था। ग्वांगझू 1.8 करोड़ की आबादी है ग्वांगझू की, सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब है china का, वन ऑफ द लार्जेस्ट। उसके बहुत बड़े पार्ट को बंद कर दिया गया था क्योंकि कुछ Covid केसेस वहां पर आ गए थे। तो china में ये lockdown ऑपरेट कैसे करता है, देखिए ये डिपेंड करता है कि स्केल ऑफ द आउटब्रेक कितना है। तो जैसे कि अगर छोटे आउटब्रेक्स को हम देखें तो छोटे lockdown लगाए जाते हैं बिल्डिंग्स में, बिल्डिंग सोसाइटीज में या फिर पूरे डिस्ट्रिक्ट में अगर कुछ Covid केसेस आए। अगर आपके रहवासी बिल्डिंग में कोई केस आता है तो बिल्डिंग या फिर उस पूरे बिल्डिंग कंपाउंड को, जैसे कि टावर ए, टावर बी, इस तरह की कई ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स होती हैं, उनको बंद कर दिया जाएगा, lockdown में लाया जाएगा। अगर शहर के किसी एक इलाके में बहुत सारे केसेस आए तो पूरे सिटी डिस्ट्रिक्ट को lockdown कर दिया जाएगा, और एक भी सिंगल केस आता है तो भी ये lockdown चालू कर दिए जाते हैं। तो मान लीजिए आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं, किसी एक अपार्टमेंट में एक व्यक्ति को Covid नाइनटीन पॉजिटिव आ जाता है तो उस पूरी बिल्डिंग के लोग पांच दिन तक कहीं नहीं जा सकते। हाँ, खाना वगैरह या एसेंशियल सप्लाईज मंगवाने के लिए वो डिलीवरी ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन खुद बाहर निकलकर दूध या ब्रेड लेने के लिए भी नहीं जा सकते। अगर ऑफिस में किसी को Covid नाइनटीन पॉजिटिव आता है तो पूरी बिल्डिंग को डिसइंफेक्ट किया जाता है। जी हाँ, इमेजिन कीजिए पचास मंजिल चालीस मंजिल की एक ऑफिस बिल्डिंग, एक भी Covid केस आ गया, पूरी बिल्डिंग डिसइंफेक्ट होगी। एंड ऑफ कोर्स ये प्रोसेस कई दिन ले लेता है, एक दिन में डिसइंफेक्शन नहीं होता। सबसे ज्यादा इंट्रूसिव तरीका जिससे नागरिकों को कंट्रोल किया जा रहा है या Covid को रोका जा रहा है सरकार की नजर में, वो है एक मोबाइल ऐप जिसमें ग्रीन या रेड कोड्स होते हैं। तो हर नागरिक को एक ऐप डाउनलोड करके इस्तेमाल करनी जरूरी है, और वो ऐप में ग्रीन कोड दिखाए बिना ना तो किसी public building, office, mall, metro, train, bus, कहीं पर भी आपको एंट्री नहीं मिलेगी अगर आपकी ये ऐप ग्रीन शो नहीं करती है। अगर रेड शो करती है इसका मतलब है कि आप या तो किसी कोविड पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए हैं या फिर किसी ऐसी बिल्डिंग में आप चले गए जो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव व्यक्ति का घर था। कुल मिलाकर अगर आप उसके आसपास भी गए हैं तो ये आपको ट्रैक करता है, उसकी लोकेशन ट्रैक करके, और ये बता देगा कि आप एक रिस्क पर हैं। If you are at risk तो आपको कहीं पर भी पब्लिक बिल्डिंग्स में एंट्री नहीं मिलेगी। लॉकडाउन्स और ऐप्स के अलावा एक और बहुत ही स्ट्रिक्ट निर्णय ये लिया जाता है कि अगर आपके शहर में या फिर आपके मोहल्ले में कोई केस आ गया है तो उसके बाद पूरे शहर के लोगों को लगातार टेस्टिंग करवानी पड़ती है। Yes, every day, every other day आपको टेस्ट करवाना पड़ेगा। इमेजिन कीजिए आपकी बिल्डिंग में कोई एक व्यक्ति को कोविड नाइन्टीन आ गया, हजारों लोग काम करते हैं, तो उन हजारों लोगों को हर दूसरे दिन कोविड कोविड का टेस्ट करवाना जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, इस वक्त बीजिंग में एवरी 48 आवर्स एक गवर्नमेंट अप्रूव्ड फैसिलिटी में रेजिडेंट्स को टेस्ट करवाना आवश्यक है। अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपको आइसोलेट कर दिया जाएगा ऑफकोर्स, और अगर नेगेटिव आता है तो ही आप अपनी रोजमर्रा के जीवन को कंटिन्यू कर सकते हैं। अब आपको पढ़ने में लग रहा होगा क्या प्रॉब्लम है, 48 आवर्स में करवा लो, लेकिन आप भी जानते हैं कि ये कितना टायरसम या कम्बरसम प्रोसेस हो सकता है। लाइन में लगो, टेस्ट करवाओ, टेस्ट के रिजल्ट्स का इंतजार करो, कहीं पर आ जा नहीं सकते, एक खतरा बना रहता है कि परिवार में कोई पॉजिटिव आ गया तो वो कहीं पर किसी जगह जा नहीं पाएगा अगर आपका पूरा परिवार जाने का प्लान कर रहा था। So it is a very restricted lifestyle that the Chinese residents are living right now. इन्हीं मेजर्स के कारण china में प्रोटेस्ट हुए हैं, क्योंकि पूरी बिल्डिंग में आप हजारों लोगों को बंद कर दोगे जस्ट because एक व्यक्ति को कोविड पॉजिटिव आ गया था, तो इससे हर व्यक्ति के जीवन को अफेक्ट हो रहा है और इसी से लोग धीरे-धीरे नाराज हो रहे हैं। अब ऐसा नहीं है कि Zero-Covid policy China ने पहली बार लॉन्च करी है, 3 साल से यही पॉलिसी चल रही है, लेकिन लोग अब इससे फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और उन्होंने अप्रैल के महीने से प्रोटेस्ट करना छोटे-मोटे स्तर पर शुरू कर दिया था। लेकिन पिछले हफ्ते नवंबर के आखिरी हफ्ते में उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किए हैं और इतने बड़े प्रोटेस्ट हुए हैं कि फाइनली Xi Jinping को भी झुकना पड़ा। तो इन प्रोटेस्ट की शुरुआत होती है 24 नवंबर को, जब एक काफ़ी दुखदाई घटना होती है। तो एक अपार्टमेंट बिल्डिंग जिसे लॉकडाउन में बंद कर दिया गया था, उस बिल्डिंग में एक आग लगती है और आग को बुझाने के लिए फायर फाइटर्स एंटर नहीं हो पाए because that building is suppose to be in lockdown. तो इसमें अब कई तरह की रिपोर्ट्स आ रही है, सच्चाई क्या है नहीं पता। कई जगह ऐसी न्यूज़ आई कि इस बिल्डिंग के जो द्वार हैं वो वेल्डिंग से शट ऑफ कर दिए गए थे, लोहे का दरवाजा वेल्डिंग से बंद कर दिया गया था। कुछ जगह ये न्यूज़ आ रही है कि नहीं, वेल्डिंग नहीं थी, लेकिन फायर फाइटर्स वहां पर एंटर करने से उनको मना कर दिया गया। तो अल्टीमेटली 10 लोगों की यहाँ पर मौत होती है शिनजियांग प्रांत में और इससे लोग काफ़ी नाराज हो गए। इस घटना के बाद बीजिंग, शंघाई जैसे बड़े-बड़े शहरों में प्रोटेस्ट हो जाता है। तो नाराज तो पूरे देश के लोग हैं, इस घटना ने चिंगारी का काम कर दिया और ये प्रदर्शन की आग पूरे देश में फैल जाती है। चाइनीज, china डिसेंट मॉनिटर नाम की एक वेबसाइट है जो china में प्रोटेस्ट को ट्रैक करती है। तो आप देख सकते हैं कि ज़्यादातर जो पॉपुलेटेड एरियाज हैं china के, उन सभी जगह ये प्रोटेस्ट होता है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही स्तर पर। और याद रखिए कि china में प्रोटेस्ट करना इतना आसान नहीं है। china का समाज एक पुलिस स्टेट के रूप में काम करता है। सरकार आपके ऑनलाइन और ऑफलाइन हर तरह के बिहेवियर को मॉनिटर करती है। आप प्रोटेस्ट के बारे में ट्वीट करते हैं या फिर जो चाइनीज़ वीबो वेबसाइट है उस पर कुछ लिखते हैं तो सरकार की नज़र में आ जाएगा, उसे वहाँ से हटा दिया जाएगा सोशल मीडिया से। आप किसी से पर्सनल मैसेज के थ्रू ये बातचीत करते हैं कि चलो चलकर प्रोटेस्ट करें आज शाम 7 बजे, तो उसके पहले ही पुलिस वाले आपके घर पहुंच जाएंगे। तो इस तरह से china में प्रोटेस्ट करना बहुत ही मुश्किल है, it is very difficult. And Chinese citizens have come up with very innovative way. वो लोग डेटिंग वेबसाइट पे जाके एक दूसरे से समय फिक्स कर रहे हैं कि चलो सात बजे शाम को चौराहे पर मिलना है, क्योंकि डेटिंग वेबसाइट जैसी चीज़ों को शायद सरकार इतने अच्छे से मॉनिटर नहीं कर पा रही होगी। वरना ट्विटर, फेसबुक ये तो वैसे ही अलाउड नहीं है, और इनके जो पैरेलल, अ, जो वेबसाइट्स हैं, इनके, इनको मिरर करती हुई जो वेबसाइट्स हैं china में, जैसे कि सीना वीबो, इनको पूरी तरह से मॉनिटर किया जाता है। और अगर कोई हैशटैग वगैरह चलाने की कोशिश करे प्रोटेस्ट का तो उसे चाइनीज सोशल मीडिया से पूरी तरह स्क्रब ऑफ कर दिया जाता है। तो उन्होंने लियांगमा रिवर या उरुमकी रोड जैसे टर्म्स को यूज़ किया था जहां पर प्रोटेस्ट हुआ बीजिंग और शंघाई में, इन्हें पूरी तरह से वीबो से हटा दिया गया। लेकिन इतने रिस्ट्रिक्शंस के बावजूद लोगों ने प्रोटेस्ट करा, सफल प्रोटेस्ट किया, क्योंकि कई बड़े शहरों ने अपने यहाँ के कोविड नियमों में ढील दी है, शिथिलता दी है। जैसे कि ग्वांगझू शहर सबसे पहला शहर था जिसने अनाउंस किया कि हम स्ट्रिक्ट लॉकडाउन मेजर्स में थोड़ी ढील दे रहे हैं, और धीरे-धीरे कई शहरों ने इस तरह के अनाउंसमेंट कर दिए। तो हालांकि ऐसा नहीं है कि सारे रिस्ट्रिक्शन हटा दिए हैं, zero covid policy on paper अभी भी फॉलो करी जा रही है वहां पर, और जितने भी फ्लाइट्स के रिस्ट्रिक्शंस हैं वो अभी भी लागू हैं, लेकिन उसके बावजूद कई शहरों ने नियमों में ढील दी है, और ये यही बताता है कि china की सरकार जनता के प्रदर्शन के सामने झुक गई है। एक सवाल ये उठता है कि जब दुनिया के सभी देश कोविड को एक्सेप्ट करके उसे अपने डेली रोजमर्रा के जीवन में ढाल चुके हैं, एवरीबडी हैज एक्सेप्टेड कि कोविड के कुछ केसेस आते रहेंगे, उन्हें बस मैनेज करना है, ऐसे में china की सरकार अभी भी वो Zero-Covid policy को क्यों फॉलो करती है, उतने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन क्यों लगाती है जो दुनिया ने 2020 में लगाए थे? तो इसके पीछे काफी इंटरेस्टिंग थियरीज हैं, जिनमें सबसे प्रचलित यही है कि china के जो सरकारी साइंटिस्ट हैं उनका यह मानना है कि कोविड नाइनटीन वायरस को इंजीनियर किया गया था यूएस के द्वारा china के पॉपुलेशन को स्पेसिफिकली टारगेट करने के लिए। ये उन्होंने कैसे किया? तो यूएस की लैब्स कई सालों से china के लोगों का डीएनए डेटा इकट्ठा कर रहे थे अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स का, और उसकी मदद से, उस डेटा की मदद से इन्होंने टारगेट करके एक स्पेसिफिकली वायरस बनाया है। हालांकि ये वायरस, अ, ये भी दुनिया मानती है कि वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की लैब में बनाया गया था, लेकिन इनका मानना है कि इस लैब के अंदर जो सारा डेटा है या फंडिंग है वो यहाँ से आ रहा था, यूनाइटेड स्टेट्स की जो टॉप लैब्स हैं, US National Institute of Health का जो पार्ट है, वहाँ से ये सब कुछ आ रहा था। अ, इसमें देखो एक बहुत बड़ी थियरी है, पीटर डजैक नाम के एक प्राइम, अ, कॉन्ट्रैक्टर हैं, उनकी इको हेल्थ अलायंस नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने यहाँ पर पैसा दिया था इस सभी रिसर्च को फंड करने के लिए। एनआईएच ने बाद में कोविड नाइनटीन से रिलेटेड जितना भी जेनेटिक डेटा था वो सब कुछ डिलीट कर दिया था, और ये जो लैब लीक वाला ओरिजिन है ये 2021 में काफ़ी चर्चा में था, लेकिन इसकी ज़्यादा जानकारियां बाहर नहीं आ पाई सरकार के द्वारा, यूएस सरकार की मैं बात कर रहा हूँ। ओके, अब इसको माना जाता है साइंटिस्ट कम्युनिटी में कि ये गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च के तहत डेवलप किया गया होगा। Again I am repeating myself कि ये एक कॉन्स्पिरेसी थियरी है, अभी पूरी तरह से प्रूवन नहीं है, लेकिन हाँ gain function, gain of function research क्या होता है ये आप जान लो। इसका मतलब है कि जो भी मैक्सिमम खराब किया जा सकता है वैसा करके आप देखो what is the worst outcome. यानी कि ये वैसा हो गया कि आप सामने वाले को थप्पड़ मार के देखो कि ये क्या करता है, रोता है, पलट के हाथ उठाता है, क्या करेगा। इस तरह के रिसर्च को गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च कहते हैं। बड़ी सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूं। ओके, ताकि हम भविष्य में आने वाले खतरों के लिए अवगत रहें। चाइनीज साइंटिस्ट का ये मानना है कि ये स्पेसिफिकली वायरस बनाया गया ईस्ट एशिया की आबादी को टारगेट करने के लिए, और इसीलिए china मानता है कि हमें इस कॉन्स्पिरेसी से बचने के लिए स्ट्रिक्ट कोविड रिस्ट्रिक्शंस अभी भी ज़रूरी हैं। ये पूरी थियोरी मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, ये चाइनीज अथॉरिटीज़ या china के जो सरकारी साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा दी जाती है। ज़्यादातर लोग इसको नहीं मानते हैं, but still it is my job to tell you कि ये सोच के साथ china की सरकार ऑपरेट कर रही है। अब इस पूरे वायरस का या lockdown का दुनिया पर इंपैक्ट क्या रहा है, देखिए यूएस जीडीपी जो है वो 3.4% से ग्रो हुई है, china की GDP approximately 14%, but again the data is not very clear. China के जो कोविड डेथ और केसेस का डेटा है वो तो बिल्कुल ही फेक है। आप देखिए ये लोग बताते हैं कि केवल 5000 लोगों की मृत्यु हुई है and only 15 lakh cases in China in the past 3 years, जबकि यूएस अकेले में 11 लाख लोगों की मृत्यु और अप्रॉक्सीमेटली 100 मिलियन यानी कि 10 करोड़ के आसपास केस आ चुके हैं। हालांकि china का ये कहना है कि हमारे यहाँ पर इतने कम केसेस हुए क्योंकि हमने Zero-Covid policy फॉलो करी है, लेकिन ऑफकोर्स इतने कम केसेस बिल्कुल नहीं हो सकते, दुनिया में कोई इन स्टैटिस्टिक्स को सीरियसली नहीं लेता है। अब बात करते हैं करंट प्रोटेस्ट की, तो देखिए china में इस तरह के प्रोटेस्ट अक्सर होते नहीं हैं, ठीक है, छोटे मोटे प्रोटेस्ट होते रहते हैं। जैसे कि, अ, इंडियन डिप्लोमेट्स ने एडिटोरियल लिखे थे, टाइम्स ऑफ इंडिया में परसों एक एडिटोरियल आया था, उसमें फॉर्मर इंडियन डिप्लोमेट ने कहा था कि इस तरह के छोटे बड़े प्रोटेस्ट होते रहते हैं china में, लेकिन उनके बारे में न्यूज़ बाहर नहीं आती। लेकिन एक बड़ा प्रोटेस्ट अगर आप देखो तो पिछले 50 सालों में china में सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था तियाननमेन स्क्वायर 1989। यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए कई स्टूडेंट्स पर गोलियां चला दी गई थी और सैकड़ों छात्र मारे गए थे। ये प्रोटेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है china की हिस्ट्री में और इनकी शुरुआत हुई थी जब Chinese communist party के ही एक सेक्रेटरी की डेथ हो जाती है, हु याओबांग, इनकी डेथ हो गई। ये रिफॉर्म्स लाने की बातें कर रहे थे और लोग इनसे काफ़ी आकर्षित थे, इनकी डेथ हो जाती है और उसके बाद गुस्सा भड़क जाता है, स्टूडेंट सड़कों पर उतर जाते हैं, प्रोटेस्ट होता है। 4 जून को एक बहुत बड़ा, अ, मैसेकर होता है जब पुलिस गोलियां चला देती है प्रोटेस्टिंग स्टूडेंट्स के ऊपर। तो उस समय china की सरकार बहुत ज़्यादा नहीं झुकी थी, लेकिन थोड़ा सा डायरेक्शन चेंज जरूर किया था। अब china की गवर्नमेंट कभी नहीं चाहेगी कि तियाननमेन स्क्वायर जैसी घटना रिपीट हो, क्योंकि इसमें china की बहुत बेइज्जती हुई थी। इससे दुनिया में ये मैसेज गया था कि चाइनीज लोग कम्युनिज्म से खुश नहीं हैं। तो अब इस बार Zero-Covid policy के खिलाफ ये प्रोटेस्ट महीनों हफ्तों तक ना चल जाए, इसलिए तुरंत china की सरकार ने 2-3 दिन के अंदर अंदर अपना रुख पलटा है ताकि जनता का गुस्सा तियाननमेन स्क्वायर जितना बड़ा ना हो जाए। क्योंकि वेस्टर्न मीडिया तो ये कह ही रहा है कि ये प्रोटेस्ट अगर ज़्यादा समय तक चले तो ये सरकार को भी गिरा सकते हैं। 89 में भी लगा था कि सरकार गिर जाएगी और इस बार भी यही कहा जा रहा है कि सरकार गिर सकती थी, लेकिन चाइनीज गवर्नमेंट कह रही है कि अभी भी हमारे पास मैसिव पब्लिक सपोर्ट है, हमारी सरकार गिरा, गिराने का कोई दूर दूर तक सोच नहीं सकता है। और पोलित ब्यूरो की मीटिंग थी जब लास्ट मंथ, इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तब भी कई लोगों ने कहा था कि Xi, Xi Jinping बहुत ही अनपॉपुलर है, एक दो लोगों ने उनके खिलाफ कोई बैनर वैनर लटका दिया था ब्रिज पर, जिसको लेकर दुनिया ने बहुत बड़ा हुआ बना दिया। एक आदमी ने एक बैनर लटकाया, उससे लोगों को लगा कि सरकार गिर जाएगी, ओके, लेकिन ऐसा नहीं होता है, एक आदमी के बैनर से कभी सरकारें नहीं गिरती है, ठीक है।
फिर कुछ ये भी अफवाह चली थी कि तख्ता पलट हो गया है just because there were some security troop movements. तो ऐसी थोड़ी अफवाहों पे ध्यान मत दो, ठीक है। और ऐसी अफवाहें काफ़ी वायरल भी हुई थी। एनीवेज, तो कुल मिलाकर Xi Jinping री इलेक्ट हो जाते हैं इस मीटिंग में, पोलित ब्यूरो की मीटिंग जो हुई थी नेशनल कांग्रेस में, और troop movements purely security measures थे। कुल मिलाकर Xi Jinping बड़े स्मार्ट नेता के रूप में यहाँ पर सामने आए हैं। He has change the course of his own strategy very quickly. बहुत ही जल्द उन्होंने अपनी सरकार का रुख बदल दिया ताकि ये प्रोटेस्ट बड़े प्रोटेस्ट में तब्दील ना हो जाए और सरकार को कहीं दूर दूर तक खतरा ना रहे। इसीलिए एक हफ्ते के अंदर अंदर प्रोटेस्ट को सुना गया और उसके अनुसार बदलाव किया गया। अब China ने अपनी वैक्सीनेशन ड्राइव भी चलाई है, उसके बावजूद इतने सारे केसेस आ रहे हैं। ये ज़रूर चाइनीज सरकार के लिए एक चिंता का विषय है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। China की जो वैक्सीन है इसका मतलब वो पूरी तरह से शायद फेल हुई है। तो इसी के साथ इस लेक्चर को हम समाप्त करेंगे। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं, और अगर आपको यूपीएससी की तैयारी से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इस फोन नंबर पर कॉल कीजिए और कहिए कि महिपाल सर का वीडियो देखकर मैं कॉल कर रहा हूं, आपको मेरे काउंसलर्स पूरी जानकारी दे देंगे। Just make sure that you tell them that you are coming, you are calling after watching my video, that is Mahipal sir's video. अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो देश के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव पढ़ाते हैं, इनसे आप पढ़ सकते हैं। अभी हमने एक छः महीने का स्पेशल बैच लॉन्च किया है जिसका नाम है रफ्तार और एक्सेलरेट बैच। इसमें 300 घंटे में आपको पूरा रिवीजन कराया जाएगा। भारत के टॉप एजुकेटर्स इस बैच में शामिल हैं और ये सिक्स मंथ के कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। दोनों बैचेस कल यानी कि एक तारीख से स्टार्ट हो चुके हैं, so do enrol in these. और याद रखिए सिक्स मंथ्स में आप केवल twenty two thousand five hundred rupees में ये कोर्स को अवेल कर सकते हैं। अगर आप महिपाल कोड यूज़ करोगे तो ये वाली प्राइसेस आपको नहीं देनी है, you just have to pay twenty two thousand five hundred if you are using this code. C SAT के लिए भी हमने एक अलग से बैच लॉन्च किया है जस्ट फॉर नाइन थाउजेंड रुपीज़। इसमें भी आप कोड लगा के डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हो और ये बैच बारह तारीख को स्टार्ट हो रहा है। सारे कोर्सेस ईएमआई पर अवेलेबल हैं। ईएमआई आपको इस फोन नंबर पर कॉल करने पर ही मिलेगी। और हमारा लास्ट माइल प्रोग्राम जल्दी शुरू होने वाला है। जैसे ही मेंस का रिजल्ट आ जाता है तो इंटरव्यू का गाइडेंस प्रोग्राम होगा और हमारे डाउट्स और सॉल्यूशन सेक्शन को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much, have a great day.